ख्वाब जिनके ऊंचे और मस्त होते हैं, इम्तिहान भी उनके जबरदस्त होते हैं। कहने का मतलब मेरा ये है कि आपका ख्वाब बहुत ऊंचा है, आप कह सकते हैं उच्च अधिकारी बनना चाहते हैं, ऑफिसर बहुत बड़ा बनना चाहते हैं, तो आपको इम्तिहान भी उसी के हिसाब से देना होगा। जितना बड़ी आपका ख्वाब रहेगा उसी के अकॉर्डिंग आपको मेहनत भी करना पड़ेगा। इसलिए मैंने बोला ख्वाब जिनके ऊंचे और मस्त होते हैं, इम्तिहान भी उनके जबरदस्त होते हैं। तो चलिए इसी के साथ आज के क्लास को हम स्टार्ट करते हैं और आज Maths Mission-100 का आठवां क्लास की ओर अग्रसर हैं और आज के क्लास में बहुत ही बेहतरीन कह सकते हैं एडवांस मैथ का एक टॉपिक permutation and combination, जिसको हिंदी में बोलते हैं kramchy और कॉम्बिनेशन को बोलते हैं संचय, करने वाले हैं। और इस चैप्टर में बहुत से लोगों को प्रॉब्लम रह जाती है। देखिए ये चैप्टर जो है सो आपका एक दिन में तो कंप्लीट होगा नहीं। इसमें देखिए इस चैप्टर के सारे प्रश्न को बनाने के लिए जो बेसिक बातों की जरूरत होंगी, आज हम उन सभी चीजों पे चर्चा करेंगे। और जो जो बेसिक बेसिक चीजें आपका एग्जाम में आता है वो क्वेश्चंस भी हम लेकर के उसको आप, आपका उस पर प्रैक्टिस करवाएंगे, ठीक है। क्योंकि जब तक बेसिक का परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन का बढ़िया नहीं होगा तब तक आप इसके और बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न को आप नहीं कर सकते हैं। तो आज के क्लास में हम परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन को बेसिक से शुरू करने वाले हैं और बेसिक से जो जो चीजें क्वेश्चंस आया है एग्जाम में उसको भी हम सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। और बाकी आगे की क्लास में Maths Mission-100 के अंतर्गत और हम क्लासेस परमुटेशन कॉम्बिनेशन का लेंगे जहां से ज्यादातर प्रश्न आता है, ठीक है। तो चलिए बाबू, सबसे पहले तो आप वीडियो को लाइक करिए और फटाफट सभी लोग अपने व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप पे आप शेयर भी करिए, जिससे कि अधिक से अधिक लोगों का फायदा मिल सके। और उम्मीद है आज आप परमुटेशन कॉम्बिनेशन का बेसिक सीख जाएंगे और इसके बाद दो तीन क्लास बीच में कभी हम लेंगे अचानक वो सरप्राइज रहेगा। ये कोई जरूरी नहीं कि अगले दिन ही फिर आ जाए आपका परमुटेशन कॉम्बिनेशन, तो सरप्राइज रहेगा और आपको मैं सिखा कर कहीं छोड़ूंगा, ये मेरा दावा है। तो देखिए यहां पर आपको बोर्ड पे दिख रहा है permutation and combination. Permutations को हिंदी में बोलते हैं kramchy और कॉम्बिनेशन को बोलते हैं संचय। देखिए बाबू, परमुटेशन कॉम्बिनेशन में दो तरह का प्रश्न आता है। एक प्रश्न में आपको सजाने की बात करेगा और दूसरे प्रश्न में चुनने की बात करेगा। तो देखिए जो क्वेश्चंस में अरेंजमेंट का केस आ जाए, जिसको हिंदी में बोलते हैं सजाना, वो परमुटेशन के अंतर्गत आता है। और जो प्रश्न में आपका सिलेक्शन, जिसको बोलते हैं हिंदी में चुनना, चुनाव, इस तरह का केस आ जाए वो कॉम्बिनेशन के अंतर्गत प्रश्न आता है, ठीक है। अरेंजमेंट वाला प्रश्न जब सजाने की बात कहे तो परमुटेशन के अंतर्गत, और जहां चुनने की बात कहे वो कॉम्बिनेशन के अंतर्गत।
क्यों ये सारा चीज हम डिटेल अभी बताएंगे, बस आप क्लास के लास्ट तक बने रहिए, ठीक है। सुनिए यहां पर देखिए, जैसे मान लेते हैं एन वस्तु दिया हुआ है, टोटल एन की संख्या में कोई भी चीजें है, वस्तु क्या वो है, एन वो है। और देखिए एन वस्तु से आर वस्तु को लेकर के सजाने का कुल तरीका, जैसे एन वस्तु दिया हुआ है उसमें से आर वस्तु को सजाना है, ठीक है, तीन गो वस्तु दिया है और उसमें दो दो गो वस्तु को सजाना है, तो सजाने का जो टोटल तरीका होगा वो होगा एन पी आर, क्योंकि सजाने वाला जो केस है वो परमुटेशन के अंतर्गत आता है। अब परमुटेशन का पहला लेटर क्या है, पी है, तो यहां पर हम एन पी आर लिखेंगे। एन वस्तु में से आर वस्तु को लेकर सजाने का तरीका क्या होगा, जल्दी बोलिए, एन पी आर। जहां सजाने की बात कहें वहां एन पी आर, ठीक है। फिर यहां पर सेकंड नंबर पढ़िए, एन वस्तु से आर वस्तु को लेकर चुनने का जो कुल तरीका होगा, चुनने का सिलेक्शन का केस हो गया, तो यहां पर होगा एन सी आर। जहां चुनाव होता है वहां कॉम्बिनेशन लगता है और कॉम्बिनेशन का फर्स्ट लेटर सी है, इसलिए एन सी आर, और यहां पी है फर्स्ट लेटर, मतलब परमुटेशन एन पी आर, ठीक है। जहां सजाना हो वहां परमुटेशन और जहां चुनना हो वहां कॉम्बिनेशन। एन वस्तु में से आर वस्तु को सजाना है तो एन पी आर, और एन वस्तु में से आर वस्तु को चुनना है तो एन सी आर आपका होगा, ठीक है। और एन की जो वैल्यू है वो आर से बड़ा होगा, नहीं तो आर के बराबर होगा। मतलब इसका ये हुआ मतलब इसका ये हुआ कि एन की जो वैल्यू है वो आर से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, नहीं तो आर के बराबर होना चाहिए, आर से कभी छोटा नहीं होना चाहिए। देखिए अगर मान लेते हैं कहीं लिखा हुआ है थ्री पी फोर, तो देखिए एन के जगह पर कितना है, तीन है, और आर के जगह पर कितना है, चार है। तो बताइए बाबू एन आर से छोटा ना हो गया, तो ये चीजें बिल्कुल नहीं होना चाहिए। या तो एन बड़ा होना चाहिए आर से, ना तो बराबर होना चाहिए, छोटा संभव नहीं है। बताइए तीन गो वस्तु है उसमें से चार वस्तु को सजा सकते हैं, तीन गो वस्तु है तो चार गो वस्तु को हम कहां सजाएंगे? या तो चार वस्तु अगर रहेगा तो हम चारों वस्तु को सजा सकते हैं, नहीं तो उसमें से दो गो को, तीन गो को या एक गो को सजा सकते हैं। अब वस्तु रहेगा तीन गो, चार गो तरीके सजाना है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसलिए एन का मान हमेशा बड़ा होना चाहिए आर से, नहीं तो बराबर होना चाहिए। तो ये कुछ बेसिक बातें थी, आप इस चीज को समझें। चलिए और इसमें क्या क्या चीजें हो सकता है जरा ध्यान से समझिएगा। देखिए permutation and combination ये जो चैप्टर है इसी के कह सकते हैं इक्विवेलेंट आपका, क्योंकि जब तक ये चीजें क्लियर नहीं होगा तब तक कह सकते हैं चैप्टर प्रायिकता आता है, प्रोबेबिलिटी, जहां से भी हर एग्जाम क्वेश्चंस पूछता है। तो प्रोबेबिलिटी को कह सकते हैं बनाने के लिए permutation and combination पर भी बेहतर पकड़ होना चाहिए, और परमुटेशन कॉम्बिनेशन पर बेहतर पकड़ के लिए आपके पास factorial का कह सकते हैं जानकारी होनी चाहिए। थोड़ा सा मैं इसका डिस्कस कर दे रहा हूं। देखिए factorial, F A C T O R I L, factorial, जिसको हिंदी में बोलते हैं क्रम गुणित, क्रम गुणित।
इसको factorial का मतलब क्या होता है कि प्रथम n प्राकृत संख्या का गुणनफल factorial n या factorial n कहलाता है। देखिए factorial n लिखने का दो तरीका है। देखिए factorial का दो सिंबल है, एक सिंबल ये है और दूसरा सिंबल आपका factorial का ये होता है। जो कह सकते हैं एक्सक्लेमेशन मार्क जो होता है वही चीज factorial का आपका सिंबल होता है मैथमेटिक्स में। ये factorial का सिंबल है, एक लकीर खींच के नीचे में डॉट डाल दीजिए। तो देखिए factorial n लिखना है तो factorial n ऐसे लिख सकते हैं या फिर ऐसे लिख सकते हैं। देखिए factorial का मतलब क्या होता है, प्रथम n प्राकृत संख्या, मतलब शुरू से, जैसे प्राकृत संख्या कहां से स्टार्ट होता है, एक से, एक से लेकर के आप दस तक गुणा कर दीजिएगा, एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार गुणा पांच छह सात आठ नौ दस, तो उसको बोलेंगे factorial दस। एक से लेकर के अगर मान लेते हैं n तक गुणा कर देंगे, जैसे मान लेते हैं ऐसे कर दिया one into two into three into four into five into dot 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 dot, अगर n तक हम मल्टीप्लाई करते चले गए, नेचुरल नंबर देखिए प्राकृत संख्या यहीं से स्टार्ट होता है, तो इसको बोलेंगे हम factorial n। और factorial n लिखने का हमारे पास दो तरीका है, ये नहीं तो फिर n लिख दीजिए और एक लकीर एक पॉइंट यहाँ पे मार दीजिए, ठीक है। factorial n ये भी है, factorial n ये भी है। अंग्रेजी में इसको बोल सकते हैं product of first n natural numbers, प्रथम n प्राकृत संख्या का जो प्रोडक्ट होगा is called factorial n, ठीक है। अब जैसे देखिए मान लेते हैं कि अगर आपको factorial फाइव लिखना है तो factorial फाइव का मतलब यही होता है एक गुणा, या फिर ऐसे लिख सकते हैं एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार गुणा पांच, एक से पांच तक, नहीं तो उल्टा भी लिख सकते हैं आपकी मर्जी, पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, ये factorial का मतलब होता है। अगर मान लेते हैं factorial छह लिखना है तो इसका मतलब हो जाएगा छह गुणा पांच और गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। एक से आप जहां तक लगातार गुणा कर दीजिए वही संख्या का factorial कहलाएगा। एक से अगर नौ तक गुणा कर देंगे तो उसका मतलब होगा factorial नौ होगा। अब देखिए factorial छह को मैंने क्या लिखा, छह पांच चार तीन दो एक गुणा में, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं छह और गुणा। अब देखिए आगे हमको ये लिखने की जरूरत नहीं है, लिखने का मन नहीं है, यहां से यहां तक हमको लिखने का मतलब मन नहीं है, तो बोलिए पांच गुना चार गुना तीन गुना दो गुना एक को क्या लिख सकते हैं, factorial पांच नहीं लिख सकते हैं, बोलिए लिख सकते हैं कि नहीं। तो आप factorial छह को ऐसे भी लिख सकते हैं, ये भी सही है। factorial छह को आप इस ढंग से भी लिख सकते हैं और लिख सकते हैं, जैसे लिख दिए छह गुना पांच यहां तक लिख दिए, छह गुना पांच यहां तक लिख दिए। अब यहां से लिखने का हमको मन नहीं है तो चार गुना तीन गुना दो गुना एक को क्या बोलेंगे, factorial चार बोलेंगे। तो आप चाहे तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये भी सही आपका है। समझ में आ रहा है बात। factorial छह को आप इस ढंग से भी लिख सकते हैं, छह और आगे लिखने का मन नहीं है तो पांच से एक तक गुना को factorial पांच कहेंगे, छह गुना पांच और आगे लिखने का मन नहीं है तो फोर थ्री टू वन के प्रोडक्ट को हम क्या कहेंगे, factorial फोर कहेंगे। ये लिखने का आपका क्या होता है, तरीका होता है। तो उम्मीद है factorial क्या होता है ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब सुनिएगा यहाँ पर कुछ कुछ वैल्यू है जो आपको क्या करना है, याद रखना है, याद रखना है। जैसे factorial जीरो, तो factorial जीरो की वैल्यू कितना होता है, वन। कुछ लोग के मन में ये सवाल चलता है कि सर factorial जीरो का मतलब आपने वन क्यों बोल दिया, तो मेरी बात को जरा सुनिएगा, या फिर आप इस डिफिनेशन को देखिए। डिफिनेशन क्या कहता है कि प्रथम n प्राकृत संख्या का गुणनफल factorial कहलाता है। factorial जो होता है वो प्राकृत संख्या का गुणनफल होता है। और मैं आपसे पूछता हूं सबसे छोटी प्राकृत संख्या कौन है, तो कहिएगा श्रीमान वन है। factorial सबसे छोटी प्राकृत संख्या कौन है, वन है। यानी हम ये दावे के साथ कह सकते हैं किसी भी factorial का कम से कम मान कितना होगा, वन होगा, क्योंकि factorial का मतलब क्या होता है, प्राकृत संख्या का गुणनफल, और सबसे छोटी प्राकृत संख्या एक है, तो क्या किसी factorial का मान एक से कभी कम होगा? नहीं होगा। यानी किसी भी factorial का मान कम से कम कितना हो सकता है, एक हो सकता है, कभी एक से कम नहीं होगा। इसलिए factorial जीरो की वैल्यू वन लिया जाता है। ठीक है, तो आज के बाद आप याद रखिएगा factorial जीरो बराबर एक। ठीक है, अब सुनिए factorial वन का मान तो वन ही होगा, factorial टू का मतलब क्या हो जाएगा, एक गुना दो, दो ही आपका होगा। factorial तीन का मतलब क्या होता है, याद है ना, तीन गुना दो गुना एक, जल्दी करिए कितना, छह। चलिए factorial फोर का मान आप हमको बताइए, तो factorial फोर का मतलब क्या होता है, four into three into two into one, तो फोर से जाकर के आप वन तक गुणा करिएगा तो चार तिया बारह गुना चौबीस हो जाएगा। ठीक है, चलिए factorial फाइव यहां पर आपको देखना है, तो factorial फाइव का मान हो जाएगा एक सौ बीस, factorial छह का मतलब हो जाएगा सात सौ बीस, factorial सात का मान हो जाएगा कितना, तैतालीस सौ बीस। ठीक है, factorial आठ का मतलब कितना हो जाएगा, चालीस हजार तीन सौ बीस। ठीक है, तो factorial सात को थोड़ा सा चेक कर लीजिए, factorial सात का हमें कुछ गड़बड़ लग रहा है। factorial सात का मतलब होता है सात से लेकर के एक तक गुना। अब factorial सात का मतलब गड़बड़ लग रहा है, पचास चालीस यहाँ पे होगा। factorial सेवन की वैल्यू होता है पचास चालीस, एक से सात तक गुना करिए ना आपको पता चल जाएगा। और factorial आठ का मतलब लिखना है तो चालीस हजार तीन सौ बीस सही है, सिंपली इसमें आठ से गुना कर दीजिए हो जाएगा। तो देखिए बाबू factorial सेवन या एट तक कर सकते हैं, ये डाटा एकदम आपके जुबान पर होना चाहिए। अगर मैंने factorial सिक्स की वैल्यू अगर इतना लिखा है तो कैसे लिखा होगा, मैंने यही किया होगा छह गुना पांच गुना चार गुना तीन गुना दो गुना करके देख लीजिए, छह पचे तीस, तीस चौके एक सौ बीस, एक सौ बीस का गुना तीन सौ साठ गुना सात सौ बीस, सात सौ बीस है कि नहीं। तो उम्मीद है आपको ये चीजें आपको क्लियर हो गया होगा, और मेरा एक सजेशन है आप इसको याद करेंगे। ठीक है, तो आप हमको कमेंट करके बताइए अभी जल्दी कि आपको जितना मैंने अभी तक पढ़ाया है ये चीजें समझ में आया कि नहीं। यस लिख के जल्दी से कमेंट करिए सब लोग, मैं देखना चाहता हूं, मैं आपके कमेंट का वेट कर रहा हूं। ठीक है, और जो लोग जल्दी से जो लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं वो लाइक करिए और फटाफट मैं दो चार दस सेकंड टाइम दे रहा हूं, आप ग्रुप में शेयर भी करिए ताकि और लोग जुड़ सके। और permutation and combination लोगों को समझ में नहीं आता, आज मैं समझा करके ही छोड़ूंगा, ठीक है। तो चलिए बाबू हम अगले कंसेप्ट की ओर बढ़ते हैं। बहुत सारे लोगों का रिप्लाई यस में आया, बहुत अच्छा लगा हमें, और हम आगे और कुछ कंसेप्ट बताते हैं, आप जरा ध्यान से समझिएगा। देखिए बाबू यहां पर permutation and combination का कुछ बेसिक फॉर्मूला है जिसको जानना एकदम कंपलसरी है, क्योंकि सारे प्रश्न में लगभग ये फॉर्मूले का यूज होता है, चाहे आप परमुटेशन कॉम्बिनेशन पढ़ रहे हो या फिर आप प्रोबेबिलिटी कर रहे हो। तो ध्यान दीजिए जरा यहाँ पर देखिए, ये जो बोर्ड है इसको मैंने दो पार्ट में क्या किया, बांट दिया, दो पार्ट में बांट दिया। एक तरफ हम परमुटेशन देखने वाले हैं, दूसरे तरफ कॉम्बिनेशन देखने वाले हैं। फॉर्मूला देखिए यहां पर, फॉर्मूला देखिए बाबू, यहां पर एन पी आर मैंने ले लिया। देखिए इसका डिस्कस अभी हम थोड़ी देर पहले किए हैं कि एन पी आर का मतलब होता है कि एन वस्तु में से आर वस्तु को लेकर पी दिख रहा है ना, पी मतलब परमुटेशन सजाना, सजाने का कुल तरीका कितना होगा एन पी आर। तो देखिए एन पी आर बराबर होता है factorial n by factorial n minus r होता है। चलिए ये पहला फॉर्मूला है, आप इसको याद रखिएगा, ये पहला नंबर आपका है। एन पी आर बराबर factorial एन मतलब ऊपर का factorial और नीचे में होता है इसका अंतर एन माइनस are का factorial. देखिए बाबू यहां पर ये फॉर्मूला है, आपको याद करना होगा और मेरी प्रयास यहां पर ये रहेगी, आपकी भी प्रयास यही रहेगी कि अभी हम इस फॉर्मूले को कह सकते हैं याद कर ले इसी टाइम, है ना। क्योंकि देखिए मैंने शुरुआत में क्या बोला कि ख्वाब जिनके ऊंचे और मस्त होते हैं, इम्तिहान भी उनके जबरदस्त होते हैं। मतलब अगर आपने ठान लिया कि हमको ये बनना है, वो बनना है, बहुत बड़ा आदमी बनना है, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको इम्तिहान भी देना होगा। अभी आप हमारे क्लास में अभी आप टाइम दे रहे हैं तो इस टाइम को सही ढंग से यूटिलाइज करिए, समय का कद्र करिए, नहीं तो फिर समय एक दिन आपको फिर धोखा दे देगा, ठीक है। ऐसे एक मोटिवेशंस के तौर पर how to utilise time ऐसे कुछ करके, आ, समय की कद्र करो ऐसे कुछ करके मैंने एक वीडियो छोटा सा बनाया है क्लिप, आप उसको जरूर जा करके आप देखिएगा, एक मोटिवेशंस का काम करेगा आपके लाइफ में, ठीक है। फिलहाल यहां पर आप याद करने का प्रयास करिए, N P R factorial n by factorial n minus r, ठीक है, पहला नंबर। अब देखिए यहां पर मान लेते हैं एन पी और यहां पे हम मान लेते हैं एन ले लेते हैं, एन पी एन। इसका मतलब यह है कि वस्तु एन वो है और उसमें से n वस्तु को सजाना है। यहाँ n वस्तु में से r वस्तु को सजाना था और यहाँ n वस्तु में से n वस्तु को सजाना है, मतलब सभ्य वस्तु को सजाना है। तो ऐसी स्थिति में इसका क्या रिजल्ट बनेगा वो चीज हमको देखना है। तो देखिए बेसिक फॉर्मूला यही है, बेसिक फॉर्मूला यही है परमुटेशन का कि factorial n और नीचे में घटा के लिखते हैं n minus are का factorial. तो वही चीज हम इसमें अप्लाई करेंगे, देखेंगे क्या रिजल्ट आ रहा है। तो factorial n और नीचे में घटा के लिखेंगे तो n में से n घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो। और अब आप हमको बताइए कि अभी मैंने थोड़ी देर पहले क्या सीखा है, factorial जीरो की वैल्यू कितना होता है, वन होता है, और वन से इसमें डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट क्या आ जाएगा, factorial n। तो ये हो गया सेकंड फॉर्मूला हो गया। तो याद रखिएगा कि परमुटेशन में अगर ये दोनों बराबर हो जाए तो वैसी स्थिति में डायरेक्ट factorial n आप कह सकते हैं। जैसे मान लेते हैं यहां पर हम ले लिए एन पी वन ले लिए, मतलब एन वस्तु में से अगर एक वस्तु को सजाना हो तो वैसी स्थिति में रिजल्ट क्या होगा, तो जरा ध्यान दीजिए, ऊपर में क्या लिखेंगे factorial बेसिक फार्मूला लगाइए और नीचे में क्या होगा इसका अंतर, अंतर होगा। चलिए क्या होगा n minus one. थोड़ा सा इसको डिराइव करिए तो देखिए factorial फाइव को भी हम कैसे लिखे थे याद है, five into four into three into two into one, घटते क्रम में लिखे थे कि नहीं। factorial पांच का मतलब क्या होता है, पांच गुना चार गुना तीन गुना दो गुना एक, घटते क्रम में एक एक कम करके लिखना है। तो factorial n यहां पर दिख रहा है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, हो जाएगा n गुना एक कम करिए तो n minus one, फिर एक कम करिएगा तो n minus two, फिर एक कम करिएगा तो n minus three, फिर एक कम करिएगा n minus four, वैसे करते करते घटते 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 कहां तक जाएगा, वन तक चला जाएगा। तो उतना हमको लिखने का मन नहीं है तो यहीं पर factorial नहीं लगा देंगे। अरे जैसे आप हमको बताइए factorial फाइव लिखना है तो लिखते हैं ना पांच पांच गुना चार गुना तीन गुना दो गुना एक, और उधर लिखने का मन नहीं है तो यहीं factorial लगा देंगे, एक घटा के और यहीं पे factorial लगा देंगे। तो ठीक वही चीज है, factorial n है तो मैंने n लिखा, फिर एक घटा के और यहीं factorial लगा दिया, और नीचे में बोलिए क्या है factorial n minus one, बोलिए खत्म हो गया कि नहीं, और खत्म हो गया तो क्या बच गया, सिर्फ n बच गया। तो आपने यहाँ पर क्या सीखा कि n P R रहेगा तो factorial n by factorial n minus r, ऊपर का factorial और नीचे में होता है दोनों के डिफरेंस का factorial, और यही बेसिक फॉर्मूला से ये दोनों निकला। अगर ये दोनों बराबर हो जाए तो रिजल्ट होगा factorial n, और अगर कभी वन हो जाए, एक वस्तु को चुनना हो n में से, तो n का डायरेक्ट हो जाएगा n। ये दोनों फर्क है, यह factorial n आई है n, दोनों में फर्क है। क्या factorial पांच और पांच में फर्क नहीं है? factorial पांच का मतलब होगा पांच गुना चार गुना तीन गुना दो गुना एक होगा, अब factorial पांच का मतलब ये होगा, पांच का मतलब सिर्फ पांच ही होता है। तो ये दोनों में क्या है, फर्क है। तो ये तीन रिलेशन कह सकते हैं परमुटेशन में, याद रखिएगा, और तीन रिलेशन हम कॉम्बिनेशंस में देखते हैं। आप जरा चीज को ध्यान से समझिएगा।
देखिए बाबू, यहां पर एन सी आर मैंने ले लिया। देखिए पी फॉर परमुटेशन और सी फॉर कॉम्बिनेशन। तो इसको हम क्या लिखते हैं जरा ध्यान समझिएगा। इसका बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, factorial n by factorial r और into factorial n minus r. ये फर्स्ट फॉर्मूला और बेसिक है ये। अब थोड़ा सा देखिए दोनों को तुलना करके देख लीजिए कि दोनों परमुटेशन और कॉम्बिनेशन के फॉर्मूला में अंतर क्या है। ये तुलना करेंगे तो माइंड में याद रहेगा। जैसे देखिए ऊपर का factorial और नीचे में क्या है, दोनों के अंतर का factorial. कॉम्बिनेशन में भी यही चीज है, ऊपर का factorial और नीचे में क्या है, अंतर का factorial. नीचे में क्या है, अंतर का factorial. लेकिन एक और चीज आपको नीचे में लिखा जाता है क्या, factorial are, मतलब नीचे वाला का factorial कॉम्बिनेशन में। तो बोलिए कॉम्बिनेशन का बेसिक फॉर्मूला क्या हो गया, factorial एन बटा factorial are Guna factorial N minus are, मतलब ऊपर का factorial, नीचे का factorial और फिर अंतर का factorial. कुछ फर्क समझ में आया दोनों में? चलिए बहुत अच्छी बात है। अब देखिए यहां पर यही बेसिक फॉर्मूला से दो और हम लिखेंगे। जैसे मान लेते लिखिए एन सी एन लिख दिए, इसी के जैसा, मतलब एन वस्तु में से अगर एनो वस्तु को हम चुनेंगे तो क्या होगा। तो यहां पर देखिए ऊपर में वही फॉर्मूला लगाइए factorial एन, और नीचे में फिर लिखेंगे factorial एन और फिर लिखेंगे एन माइनस एन। देखिए जी वही लगा है ना। अब बोलिए ये तो कट गया, अब तो बताइए क्या हो गया, factorial एन ऊपर और नीचे खत्म हो गया तो रिजल्ट एक हो गया, और नीचे में एन माइनस एन कितना हो गया जीरो, और factorial जीरो की वैल्यू वन और ऊपर वन तो वन बाई वन वन। अब देखिए यहां पर एन सी वन मैंने ले लिया इसके जैसा यहां पर, तो बोलिए क्या लिखेंगे, ऊपर का factorial फिर वन है नीचे में तो नीचे में लिखेंगे factorial वन और इंटू फिर अंतर, अंतर क्या होगा एन माइनस वन होगा। समझ रहे बात को? factorial वन की वैल्यू कितना होता है, वन होता है, इसकी वैल्यू कितना होता है वन। अब देखिए तो factorial एन और बटा में n minus one, factorial n बटा में एन माइनस वन, तो सोल्व किए थे तो कितना आया था, एन आया था। तो यही चीज ना यहाँ भी है जी, यही चीज ना यहाँ पर है, इसका मान तो वन होगा, तो इसको भी सोल्व करेंगे तो कितना आएगा, एन ही ना आएगा, इसको भी सोल्व करेंगे तो एन ही आएगा। तो उम्मीद है तीन फॉर्मूला यहां पर और तीन फॉर्मूला यहां पर आपको अभी भी याद हो गया होगा, ठीक है। मान लेते हैं तनिक अगर नहीं याद है तो आप देखिए पेन और पेपर के साथ बैठिए और चीज को आप नोट भी करते चलिए, और बाद में क्या करिएगा, क्लास एंड होने के बाद आप पांच मिनट सात मिनट इस पर टाइम देकर के और आप याद कर लीजिएगा।
अब देखिए मैं आपको एक बात बता रहा हूं कि जैसे अभी हम आपको समझाने वाले हैं कुछ उदाहरण लेकर के, व्यवहारिक उदाहरण लेकर के कि परमुटेशंस क्या होता है और कॉम्बिनेशंस क्या होता है, ठीक है। तो जरा ध्यान से समझिएगा, और जो लोग अभी तक कर सकते हैं वीडियो को लाइक नहीं किए हैं ये जल्दी से लाइक करिए। लाइक करने में टाइम नहीं जाता है, बस सामने में आपको थंब दिख रहा है उसी को बस प्रेस कर देना है जल्दी से, ठीक है, अगर आपको क्लासेस अच्छा लग रहा है तो। और आप शेयर भी कर सकते हैं अगर संभव हो तो, ठीक है। तो चलिए बाबू आगे बढ़ते हैं, आप जरा ध्यान समझिएगा चीज को। देखिए बाबू यहां पर ए बी और सी तीन वस्तु है, समझ जाइए, वस्तु ए, वस्तु बी, वस्तु सी, ठीक है, तीन वस्तु है। अब इसमें से दो को क्या करना है, लेना है, तीन में से दो को लेना है, और तीन में से तीन वस्तु में से दो वस्तु को लेकर सजाने का तरीका कितना होगा और चुनने का तरीका कितना होगा ये हमें समझना है, ठीक है। तो जरा आप ध्यान दीजिएगा सब लोग, तीन वस्तु दिया हुआ है, कौन कौन, ए बी सी, और उसमें से दो वस्तु को लेकर सजाना है। तो बोलिए सजाना जब रहता है तो हम परमुटेशन का यूज करते हैं, मतलब यहां पे लिखेंगे हम P और यहां लिख देंगे टू, थ्री पी टू, इसका मतलब हो गया तीन वस्तु में से दो वस्तु को लेकर सजाने का प्रक्रिया या तरीका। तो चलिए यहां पर देखिए थ्री पी टू को आप सोल्व कर सकते हैं। परमुटेशन का फॉर्मूला याद है, याद है ना। चलिए बोलिए क्या होता है, factorial n, तो ऊपर वाला का factorial और नीचे में होता है अंतर, तो factorial n minus are मतलब तीन माइनस दो। तो बोलिए बाबू factorial तीन का मतलब क्या होगा, तीन गुणा दो गुणा एक मतलब छह हो गया आपका, यानी हम यही कह सकते हैं छह वेज, सिक्स वेज, सिक्स वेज मतलब छह तरीका आपका होगा। यानी तीन वस्तु अगर दिया हुआ है और उसमें से दो दो को सजाना है तो सजाने का कुल तरीका कितना होगा, छह आपका होगा, ठीक है। वही चीजें अगर हम चुनने की बात करें कि जैसे तीन वस्तु दिया हुआ है और उसमें से दो वस्तु को चुनना है, तो जब चुनना है तो हम किसका यूज करेंगे, कॉम्बिनेशन का। अब देखिए यहां पर थ्री सी टू सोल्व करना है तो फॉर्मूला याद है, जल्दी बोलिए, factorial n by factorial r और into factorial n minus r होता है, होता है कि नहीं होता है। चलिए अब आप हमको बताइए ऊपर का factorial तो कितना हो गया, factorial तीन हो गया, और नीचे में हो गया factorial r, नीचे वाला तो factorial टू और इंटू हो गया n minus are, तो तीन में से दो घटा कितना, एक हो गया। अब बोलिए factorial तीन का मान कितना हो गया, छह, और factorial दो का मान दो, और दो से कट गया तीन बार में, यानी हम ये कह सकते हैं थ्री वेज, तीन तरीके आपका होंगे, ठीक है। तो देखिए आप इसको भी समझेंगे, देखिए फॉर्मूला को आप क्या करिए, याद रखिए, ठीक है। अभी मान लेते हैं अगर थोड़ा डाउट रह जाता है तो क्लासेस के बाद आप पांच दस मिनट इस पे आप टाइम दीजिए और ये फॉर्मूला आपको आना चाहिए, क्योंकि ये चीजें अगर बेसिक नहीं पता होगा तो ना आपसे permutation combination बेहतर ढंग से बन पाएगा और ना ही प्रोबेबिलिटी को आप बहुत बढ़िया कर सकते हैं। तो ध्यान जरा समझिए, यहाँ पर तीन वस्तु था ए बी सी, जिसमें से दो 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 को लेकर के सजाएं तो टोटल बता रहा है कि सजाने का तरीका छह गो होगा। ये क्या बता रहा है कि फॉर्मूला से निकला, फॉर्मूला से ही निकला। अब देखिए हम खुद सोचेंगे मन में, इस बिना फॉर्मूला का माइंड में हम सोचेंगे और देखेंगे क्या छह तरीका सही में है। तो आप ध्यान दीजिए, ए बी सी तीन गो वस्तु है और दो दो गो को सजाना है, तो देखिए कैसे सजा सकते हैं। कहिएगा पहले ए को रख देंगे और बाद में बी को रख देंगे, फिर देखिए बी को रख देंगे पहले बाद में सी को रख देंगे, ऐसे तो सजाया जाता है, पहले ए रख दिए फिर बी रख दिए। अगर बी रख दिए और सी रख दिए तो अलग तरीका हो गया, सी रख दिए ए रख दिए तो अलग तरीका हो गया। अब देखिए पहले ए है अब बाद में बी है, तो ये पहला तरीका हो गया ए बी। ऐसा भी तो कर सकते हैं कि बी को कर देंगे पहले और ए को कर देंगे पीछे, तो ये अलग तरीका है सजाने का और ये अलग तरीका है सजाने का। समझ में आ रहा है बात? ये तरीका क्या हो जाएगा, सजावट का अलग हो जाएगा। जैसे मान लेते हैं आपका कोई नेता वगैरह आया भाषण उषण देने प्रचार प्रसार के लिए, ठीक है, चुनाव को लेकर के, तो जैसे देखते हैं मान लेते हैं अगर एक पक्ष का नेता आता है तो गेंदा का फूल मान लेते हैं अगर बाहर स्टेज के बाहर से लगा हुआ है और गुलाब का फूल अंदर से लगा हुआ है, तो ये हो गया सज, सजावट का एक तरीका। अब मान लेते हैं दो घंटा मान लेते हैं कोई विपक्ष के नेता का प्रोग्राम है, तो अगर वो आता है तो एक ये भी तो हो सकता है ना कि अंदर वाले जो गुलाब का फूल है उसको बाहर कर दो और बाहर वाले जो गेंदा का फूल है उसको अंदर कर दो। तो क्या हुआ, पहले गुलाब अंदर था गेंदा बाहर था, तो एक तरीका था, अब गेंदा को अंदर कर दिया गया गुलाब को बाहर, तो दूसरा तरीका हो गया, ये अलग सजावट हो गया, ठीक है। तो पहले ए है बी है तो अलग तरीका, अब बी को इधर कर देंगे ए को उधर कर देंगे तो दूसरा सजाने का तरीका हो जाएगा। तो ठीक उसी तरह बी सी है ना, इसको अगर हम सी और बी कर देंगे, सी ए है इसको अगर हम ए और सी कर देंगे तो देखिए आप काउंट कर लीजिए एक दो तीन चार पांच छह, बोलिए टोटल आपका सजाने का छह तरीका हुआ कि नहीं। अगर आपके मन में कुछ सातवां चल रहा है तो आप उनको बता सकते हैं। तीन गो ए बी सी है उसमें से दो गो को लेना ही कंडीशन है, तो ए बी को ए तब बी, बी पहले फिर सी बाद में, सी पहले ए बाद में, या फिर ऐसे भी हो सकता है बी पहले ए बाद में, ऐसे भी हो सकता है सी पहले बी बाद में, ऐसे भी हो सकता है ए पहले सी बाद में। यही छह तरीके आपका होगा, सातवां कुछ नहीं बनेगा। अगर बनेगा तो आप हमको कमेंट में लिख के बताइए, ठीक है। तो देखिए एग्जाम में इतना समय नहीं रहता है कि आप एक गो लिख लिख करके जो है ना छह गो तरीका लिखें। ये छोटा सा प्रश्न था ना, बड़ा बड़ा प्रश्न है इसमें पांच पांच सौ तरीके होता है, तो क्या पांच सौ आप लिखिएगा? नहीं। तो इसलिए ये चीजें पॉसिबल नहीं है, आपको फॉर्मूला यूज करना होगा अगर बहुत ज्यादा नंबर ऑफ पेज हो जाएगा तो, ठीक है। तो फॉर्मूला से भी छह आया और जब मैंने व्यवहारिक रूप से सोचा तो भी कितना आया, छह आया। उम्मीद है आपको इस चीज को इस चीज को समझे होंगे। अब देखिए हम तीन में से दो को लेकर क्या करते हैं, चुनते हैं। जैसे मान लेते हैं ए बी सी तीन को कह सकते हैं नेता है या तीन आदमी है, ठीक है, और दो दो लोग का ग्रुप बनाना है, तो ग्रुप बनाने के लिए तो लोग को सजाया नहीं जाता है, ग्रुप बनाने के लिए चुना जाता है कि इस ग्रुप में फलना बाबू और चिलना बाबू होंगे, ठीक है। तो देखिए यहां पर ग्रुप बनाएंगे तो पहले ग्रुप में कौन हो सकता है, ए बी हो सकता है, दूसरे ग्रुप में क्या हो सकता है, बी सी हो सकता है, तीसरे ग्रुप में क्या हो सकता है, सी ए हो सकता है। अब कुछ लोग के मन में चल रहा होगा सर एक ग्रुप में आपने ए बी को रख दिया तो फिर आप दूसरे ग्रुप में बी ए को रख दीजिए, ये बिल्कुल गलत बात हो जाएगी। जैसे ए और बी को चुन करके हम एक ग्रुप बना लिए हैं, तो कोई कहेगा बी और ए को चुन के दूसरा ग्रुप बनाइए, तो क्या ये उचित है? जैसे एक ग्रुप में कह सकते हैं आदमी ए और आदमी बी है, आदमी ए और आदमी बी का एक ग्रुप है उपलब्ध, तो क्या आप अलग कह सकते हैं कि आदमी बी और आदमी ए का एक अलग ग्रुप है? चुनाव के केस में ये जगह कह सकते हैं इधर उधर होना मायने नहीं रखता है, वो चीज नहीं होगा चुनाव के केस में। तो यहां पर आप देख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ पेज कितना हो जाएगा, तीन ही हो जाएगा। चुनाव का तरीका एक दो तीन, यहां पर जगह कह सकता है नहीं पलट सकता है जिस तरीके से यहां पलट सकता है। तो सजाना जब रहेगा तो इधर का उधर, उधर का इधर आप करके गिन सकते हैं, तरीका बढ़ा सकते हैं, लेकिन जब चुनने की बात हो जाए तो वैसी स्थिति में नहीं होता है। तो देख लीजिए फॉर्मूला जब मैंने कॉम्बिनेशन का लगाया तो भी तीन आया, और जब व्यवहारिक रूप से हमने सोचा तो भी तीन आया। तो ये मैंने उदाहरण लिया था आपको बस समझाने के लिए कि रियल में परमुटेशंस और कॉम्बिनेशंस होता कैसे है, और एक बात को प्रूव भी करने के लिए कि देखिए जो फॉर्मूला से रिजल्ट आया है वही चीज को अगर व्यवहारिक तरीके से अगर समझा जाए तो भी वैसी स्थिति में वही आंसर आएगा, ठीक है। तो चलिए आप लोग एक बार फिर से कमेंट करके बताइए आपको यहां तक क्लासेज कैसा लगा, आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, जल्दी से आप हमको कमेंट करके बताइए। सब लोग यस लिख करके मैसेज करिए, मैं आपके मैसेज का वेट कर रहा हूं, ठीक है। चलिए चलिए बहुत लोगों का रिप्लाई यस आ रहा है, बहुत अच्छी बात है। देखिए आपसे मैं जब बीच बीच में कमेंट करने के लिए कहता हूं तो आप उसको करिए। मैं थोड़ा सा ये जानना चाहता हूं कि लोग माइंड को कंसंट्रेट करके क्लासेज कर पा रहे नहीं कर रहे। मैं तो आपको शकल आपका देख नहीं रहा हूं, ऑफलाइन तो क्लासेज है नहीं, कोई नहीं भी इधर उधर भी देखता है तो उसको डांट फटकार करके बोलते हैं बाबू पढ़ो, लेकिन यहाँ पर तो मैं वैसा नहीं कर सकता हूं। तो आप हमको कमेंट जब कहें ना तो फटाफट लिख के करिए, इससे हमको पता चलता है कि नहीं लोग इंटरेस्टेड हैं और ध्यान से पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए बहुत अच्छी बात है, काफी लोग रिप्लाई किए। एक और बात देखिए, इनइक्वालिटी जो मैंने आ, पिछले दिन मैंने जो कराया था मैथ्स मिशन में, उसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर डला हुआ है, वहां से जाकर के डाउनलोड कर लीजिएगा और इनइक्वालिटी के क्वेश्चंस को आप बनाइएगा। देखिए बाबू मैं एक बात बता रहा हूं, टेलीग्राम चैनल जो हमारा है Ankush Mathematics पटना, उसमें आप सभी लोग जुड़िए जितने लोग के पास ये इंफॉर्मेशन जा रही है, क्योंकि अगर मान लेते हैं किसी मैथ्स के प्रॉब्लम में आपको कोई डाउट हो तो आप वहां पे शेयर करके उसका सॉल्यूशन आप प्राप्त कर सकते हैं।
संस्था से रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन है आपको वो भी वहां से प्राप्त हो जाएगा, और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट जो पीडीएफ में समय दर समय डालता रहता हूं वो भी आपको मुफ्त में फ्री में कर सकते हैं, मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए यहां पर कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए मैंने रखा है। पहला प्रश्न है पचहत्तर पी टू। पी देखने से पता चल रहा है परमुटेशन का क्वेश्चन है। अब परमुटेशन का फॉर्मूला याद है सबको, एन पी आर बराबर होता है factorial एन, ऊपर का factorial यानी factorial हो जाएगा पचहत्तर और नीचे में हो जाएगा एन माइनस are अंतर। तो बोलिए बाबू पचहत्तर में से दो घटेगा कितना हो जाएगा, तिहत्तर हो जाएगा। क्लियर है बात। अब देखिए इसमें बड़ा कौन है, तो कहिएगा पचहत्तर वाला बड़ा है तो उसको लिखिए, तो ऐसे लिखिएगा, जल्दी बोलिए तो जल्दी से कि पचहत्तर और गुना चौहत्तर, जैसा factorial पचहत्तर का मतलब क्या होगा, पचहत्तर गुना चौहत्तर गुना तिहत्तर गुना बहत्तर गुना, इस तरीके से कहां तक गुना, एक तक गुना। मैंने आज ही आपको factorial का मतलब समझाया है। तो बोलिए पचहत्तर गुना चौहत्तर गुना तिहत्तर, आगे हमको लिखने का मन नहीं है तो ऐसे हम factorial तिहत्तर करके नहीं छोड़ देंगे, और नीचे में देखिए factorial क्या है, तिहत्तर है। तो बोलिए बाबू इससे इससे ये खत्म हो जाएगा। अरे factorial पचहत्तर का मतलब होता है पचहत्तर गुना एक कम करके लिखिए चौहत्तर, फिर एक कम करके लिखिए तिहत्तर, और जब नीचे में factorial तिहत्तर दिख रहा है तो आगे लिखने की जरूरत नहीं है, वहीं पर रोक करके उसको काट दीजिए। अगर मान लेते हैं नीचे में factorial बहत्तर रहता तो लिखते तिहत्तर और उसके बाद लिखते गुना factorial बहत्तर और उसको काट देते। अब यहां पर देखिए, यहां पर ध्यान समझिएगा कि हमको क्या करना है, चौहत्तर गुना पचहत्तर करना है। तो देखिए पचहत्तर को आप ऐसे जल्दी से गुना करने के लिए लिख सकते हैं, तनी जल्दी बोलिए तो पचहत्तर को आप ऐसे लिख सकते हैं पच्चीस पच्चीस, बोलिए जल्दी से पच्चीस, या फिर सिंपली कर दिए ना। देखिए पांच चौके बीस, बीस का कितना जीरो, दो हो गया। अब फिर देखिए यहां पर आपको क्या करना है, आ, सात पचे पैंतीस और सात चौके अट्ठाईस, तो कितना हो जाएगा आपका अट्ठाईस और पैंतीस कितना हो जाएगा तिरसठ, और तिरसठ और दो कितना हो गया जल्दी बोलिए, तिरसठ दो पैंसठ, पैंसठ का पांच कितना छह हो गया, और सात सात उनचास और छह कितना पचपन, यानी पचपन पचास जो है आपके क्वेश्चंस का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, पचपन पचास बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए आपका है। तो उम्मीद है बाबू ये क्लियर हो गया, आप इसको गुणा करके देख लीजिएगा। देखिए ट्वेल्व पी फोर को हमको सोल्व करना है तो हम क्या लिखेंगे जल्दी बोलिए, ऊपर में लिखेंगे factorial ट्वेल्व factorial N, और नीचे में क्या होता है एन माइनस are, यानी बारह में से चार घटेगा कितना आठ। ठीक है, अब इसको यहां पर देखिए बड़ा कौन है, factorial बारह है, तो इसको आप क्या लिख सकते हैं बारह गुणा ग्यारह गुणा दस गुना नौ, और गुना में अब नहीं लिखने का मन है छोड़ दीजिए।
और जानबूझ के छोड़े थोड़े नीचे में factorial एट दिख रहा था तो factorial एट के पास जैसे ही पहुंचे रुक गए, क्योंकि मैंने देखा कि यहां से यहां तक कट जाएगा। फिर से मैं बोल रहा हूं factorial बारह का मतलब क्या होता है, बारह गुणा ग्यारह गुणा दस गुणा नौ गुणा आठ गुणा सात, कहां तक, एक तक। तो बारह गुणा ग्यारह गुणा दस गुणा नौ, और आगे नहीं लिखेंगे, यहीं पर factorial आठ लिख के छोड़ देंगे। इसका मतलब है हुआ आठ से लेकर के एक तक। और देखिए ये दोनों खत्म हो गया। अब यहां पर देखिए बाबू जब गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो बारह गुणा ग्यारह, तो बोलिए बारह ग्यारह कितना हो जाएगा, एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस और एक सौ बत्तीस को गुणा करना है नौ से। देखो एक सौ बत्तीस को गुणा करना है नौ से, तो नौ दूना अठारह का आठ एक और नौ तीन सत्ताईस और एक अट्ठाईस और नौ दो ग्यारह और एक जीरो ये वाला, यानी कह सकते हैं ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी जो है आपके क्वेश्चंस का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सही जवाब है। अब देखिए यहां पर सिक्स पी सिक्स आपसे पूछ रहा है, तीसरा number question six P six, तो बोलिए क्या होगा ऊपर में factorial छह, ध्यान दीजिए उम्मीद है सबको दिख भी रहा होगा, और नीचे में इसका अंतर, तो अंतर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अरे अंतर जीरो होगा जी, अंतर जीरो होगा। देखिए यहां पर अब बोलिए factorial जीरो का मान मैंने क्या बताया है, वन, तो नीचे वन हो गया, और factorial छह का मतलब कितना, सात सौ बीस, तो सात सौ बीस इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद है आपको ये कह सकते हैं तीन क्वेश्चन शुरू का समझ में आ गया। थोड़ा सा इसको मिटा देते हैं फिर आगे समझते हैं। चलिए बाबू ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर फोर, सी दिख रहा है मतलब कॉम्बिनेशन है, कॉम्बिनेशन है तो बोलिए कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला याद है, मैंने आपको क्या बताया है, जल्दी बोलिए, N C R equal to factorial N by factorial R और into factorial N minus R. Combination का फॉर्मूला है, ऊपर का factorial, नीचे का factorial और फिर अंतर का factorial. तो बोलिए टेन सी टेन है तो इसको हम क्या लिखेंगे, जल्दी बोलिए, ऊपर का factorial, फिर लिखेंगे नीचे का factorial और फिर इसका अंतर लेंगे, तो अंतर कितने का है, एक का है, सॉरी दस माइनस दस जीरो का है। अब प्लस फिर टेन सी फाइव को सोल्व करना है तो बोलिए ऊपर का factorial, फिर क्या नीचे का factorial, नीचे का, और फिर अंतर, अंतर कितने का, दस माइनस पांच, पांच का, तो फिर नीचे में factorial फाइव और लिखेंगे। बोलिए ये तो खत्म हो गया, तो वन देखिए ऊपर और factorial जीरो का मान वन होता है, तो वन बटा वन कितना हो गया, वन प्लस, देखिए बाबू ये क्वेश्चन से यहां की शुरुआत यहां से किया है, इसके बाद यहां। अब देखिए factorial दस है तो इसको हम क्या लिखेंगे, घटते क्रम में लिखेंगे। देखिए जो बड़ा होगा ना, जो बड़ा होगा factorial में उसको घटते क्रम में लिखना है, दस गुना नौ गुना आठ गुना सात गुना छह गुना ऐसे तो पांच से एक तक लिखाएगा, लेकिन factorial पांच पर रुक जाना है क्योंकि नीचे में factorial फाइव आपको दिख रहा है। अब बोलिए बाबू factorial फाइव और गुना में factorial फाइव, तो एक तो factorial फाइव से factorial फाइव कट जाएगा और factorial फाइव बच गया। याद है factorial फाइव का मतलब मैंने क्या बताया था, एक सौ बीस बताया था, मैंने लिख दिया। अब देखिए यहां पर काफी कुछ कटने वाला है। देखिए छह गुना दस कितना ऊपर साठ, छह गुना दस साठ, तो साठ से ही कटेगा दो बार में, बोलिए जल्दी, और दो से ही कट जाएगा कितने बार में, आठ कटेगा चार बार में, ठीक है। तो नौ सते तिरसठ और तिरसठ का चार गुना आपके क्वेश्चंस का आंसर हो जाएगा। तो देखिए नौ सते तिरसठ और तिरसठ का चौगुना लिखना है, तो साठ का चार गुना दो सौ चालीस और तीन का चार गुना कितना बारह, तो बारह और दो सौ चालीस में जोड़ दीजिए दो सौ बावन आपका हो जाएगा। दो सौ बावन जो है आपके क्वेश्चंस का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये बात को समझ गए। अब देखिए यहां पर क्वेश्चन नंबर फाइव है, ये देखिए factorial का सिंबल है, याद है ना, factorial का सिंबल ये भी होता है, नहीं तो factorial का सिंबल ये भी होता है, दोनों में से आप किसी को आप लगा सकते हैं। ये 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 factorial तेईस ऊपर में लिखा हुआ है और नीचे में factorial बीस है। बोलिए बड़ा कौन है, तेईस है ना, तो उसको घटते क्रम में लिखेंगे। देखिए तेईस गुना बाईस गुना इक्कीस और गुना बीस, आगे नहीं बढ़ेंगे। नीचे factorial बीस दिख रहा है तो factorial बीस पर रुक जाना है। वैसे तो factorial तेईस का मतलब होगा तेईस से घटते घटते कहां तक, एक तक गुणा। अब नीचे में देखिए क्या लिखा हुआ है, नीचे में लिखा हुआ है बीस का factorial और गुणा factorial तीन, तो factorial तीन का मतलब क्या होगा, तीन गुणा दो गुणा एक, कितना होगा वो छह आपका हो जाएगा। अब देखिए ये factorial बीस से factorial बीस कट जाएगा। factorial लिखने का दो तरीका है, आप ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर इस ढंग से भी लिख सकते हैं जहां लिखा हुआ है। अब देखिए यहाँ पर छह बच गया तो तीन से कटेगा ये दो बार में और तीन से कटेगा ये सात बार में और दो से कटेगा ये ग्यारह बार में। अब देखिए यहाँ पर ये आपकी ड्यूटी है, क्या करना है, तेईस गुणा ग्यारह कितना हो जाएगा, तेईस को दस से गुणा करेंगे दो सौ तीस और दो सौ तीस में तेईस हम जोड़ देंगे तो दो सौ कितना हो जाएगा तिरपन, तो तेईस गुणा ग्यारह दो सौ तिरपन और गुणा सात, आप दो सौ तिरपन को सात से गुणा कर दीजिए, आपके क्वेश्चंस का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसे देखिए मान लेते हैं कभी अगर गुना बड़ा आए ना, कभी अगर मान लेते हैं गुना अगर आपको बड़ा आए तो ऐसी स्थिति में क्या करिएगा, उसका यूनिट डिजिट देख लीजिएगा, सात या एक इकाई अंक एक हो सकता है यूनिट डिजिट से ही चीजें पकड़ में आ जाए, ठीक है। तो देखिए बाबू आज के क्लास में हम यहीं पे रोक देंगे, ठीक है। और जितना मैंने आज के क्लास में आपको पढ़ाया है ये परमुटेशंस का बेसिक है और बहुत जल्द कह सकते हैं। ऐसे देखिए क्लासेस तो आपका चलता ही रहेगा, डेली दो क्लास, सुबह दस बजे और शाम के चार बजे Maths Mission hundred के अंतर्गत। लेकिन परमुटेशंस कॉम्बिनेशंस का और क्लासेज में बीच में आते रहेंगे, ये सरप्राइज के तौर पर रहेगा। देखिए यहां पर ये चीज बहुत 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 कह सकते हैं कंपलसरी है परमुटेशन और प्रोबेबिलिटी के सवाल को जल्दी हल करने के लिए, ठीक है। तो चलिए आज के क्लास में हम इतना ही रखते हैं। आप लोग जाते जाते पूरे ग्रुप में आप शेयर करके जाइएगा, ठीक है, वीडियो को लाइक करके जाइएगा। धन्यवाद।